हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। ये है iOS 17 का डेवलपर बेटा 4 जो एप्पल ने रिलीज किया है उन डिवाइसेस के लिए जो बेटा प्रोफाइल चला रहे हैं या बेटा अपडेट्स के लिए जिन्होंने साइन अप करके रखा हुआ है। अभी पब्लिक बेटा रिलीज नहीं हुआ है इस वीडियो को बनाने के टाइम पे, लेकिन कुछ ही टाइम में आपको 24 घंटे में आपको जो है पब्लिक बेटा भी देखने मिलेगा। तो यहाँ पे इस वाले अपडेट के अंदर क्या कुछ नया है वो चेक करेंगे नहीं, उसके पहले देख लेते हैं कि अपडेट जो है कितने साइज का आया है। तो one point three four G B का अपडेट आया है मेरे iPhone 14 प्रो मैक्स में, जो कि बेटा 3 पे चल रहा था। अगर आप बेटा 1 से बेटा 4 पे जा रहे हो या 2 से जा रहे हो या फिर iOS 16 से जा रहे हो, तब आपको बड़ा Update size देखने मिल सकता है। अदरवाइज आपका Update size जो है बेटा 3 से बेटा 4 पे ये 1 जीबी से लेके 1.5 जीबी के बीच में ही रहना चाहिए। अपडेट से पहले जो है iOS version तो iOS 17.0 ही था। बहुत लोग सोचते हैं कि iOS 17.4 आ गया, ऐसा नहीं है, iOS 17.0 का ही बेटा 4 चल रहा है। यहाँ पे अवेलेबल फ्री स्पेस अपडेट से पहले का था 708.61 जीबी का। अपडेट से पहले का जो build number था उसके एंड में जे था। अपडेट के पहले का जो modem firmware था वो था 2.04.01। अपडेट के बाद यहाँ पे अवेलेबल फ्री स्पेस जो है ये 5 जीबी से घट गया है। तो ऐसा क्यों हुआ है ये जानने की आगे कोशिश करेंगे, क्या कोई Storage bug है या नहीं, ये आगे वीडियो के अंदर हम देखेंगे। 5 जीबी जो है काफी ज्यादा होता है, कभी कभी 13 जीबी भी जो है घट चुका है मेरा फोन, तो मैं इतना ज्यादा सरप्राइज तो नहीं, लेकिन हाँ थोड़ा ज्यादा है। अब यहाँ पे build number के एंड में जो है आपको एच नजर आएगा, ये धीरे धीरे जो है एक ही तरफ जाएगा और उसके बाद एंड वाला लेटर उड़ जाएगा और फाइनल स्टेबल वर्जन फिर हमको देखने मिलेगा। अपडेट के बाद यहाँ पे आपको एक नया modem firmware भी देखने मिलेगा जो कि है 2.06.01। तो सबसे पहली चीज जो यहाँ पे नई आई है वो आई है एयर ड्रॉप के अंदर। अब एयर ड्रॉप के अंदर स्टार्ट शेयरिंग बाय करके एक टैब आपको देखने मिलेगा, जिसके अंदर ऑन ऑफ का बटन है। ब्रिंगिंग डिवाइसेस टुगेदर को आप ऑफ भी कर सकते हैं। तो अगर मैं इसको ऑफ रखूं और अगर मैं एयर ड्रॉप करने की कोशिश करूं किसी भी इमेज को, तो यहाँ पे जब मैं इन दोनों फोन्स को नजदीक लेके आता हूं तो ये एयर ड्रॉप जो है काम नहीं करेगा, क्योंकि कुछ लोग पूछ भी रहे थे क्या सेफ है या नहीं, तो इसकी सेफ्टी आप इस तरीके से और एनहांस कर सकते हो। और अगर आप इसको ऑन रखे तो यहाँ पे नेम ड्रॉप, एयर ड्रॉप जो चाहिए वो आप कर सकते हैं, बस दोनों डिवाइसेस को आपको नजदीक लाना होगा और ये काम करेगा। बेटा 3 और बेटा 4 को साइड बाय साइड देखे तो कुछ और चेंजेस देखने मिलेंगे हमको, जैसे यहाँ पे home screen and app library के लिए आपको एक नया आइकन देखने मिलता है सेटिंग्स में। मैसेज के अंदर भी कुछ चेंज है बेटा 3 से बेटा 4 में। ये प्लस आइकन पे आप जब टैप करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कैमरा का आइकन जो है आपको डिफरेंट देखने मिल रहा है। फोटो यहाँ पे बेटा 3 के अंदर आपको जो है लास्ट फोटो जो ओपन रहती थी वो दिखाता था, लेकिन यहाँ पे फोटोज का आइकन आ चुका है। और छोटे मोटे चेंजेस जैसे ऑडियो का आइकन चेंज है, लोकेशन का चेंज है। अगर मोर में जाऊंगा तो यहाँ पे भी छोटे मोटे चेंजेस जो है हमको देखने मिलेंगे। कंट्रोल सेंटर में भी एक छोटा सा चेंज है। एप्पल टीवी का जो रिमोट है उसका आइकन अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे थोड़ा सा जो है वो चेंज हुआ है। एक्सेसिबिलिटी के अंदर डिस्प्ले एंड टेक्स्ट साइज के अंदर आपको प्रेफर हॉरिजॉन्टल टेक्स्ट का ऑप्शन देखने मिलता है। ये उन लैंग्वेजेस के लिए है जो सपोर्ट करते हैं वर्टिकल टेक्स्ट। कुछ ऐसे लैंग्वेज होते हैं जिसमें वर्टिकली लिखा जाता है, तो वहां पे आप जो है इसको ऑन करके प्रेफर हॉरिजॉन्टल टेक्स्ट कर सकते हो ताकि उसको जो है आपको हॉरिजॉन्टली दिखा जाए या वहाँ पे प्रेफरेंस हॉरिजॉन्टल टेक्स्ट को दी जाए। अब सेटिंग्स के अंदर अगर आप चले जाते हो बैटरी में तो यहाँ पे आपको एक नई चीज देखने मिलेगी जो कि है ऑटो ब्राइटनेस। तो अभी मेरे फोन की ऑटो ब्राइटनेस ऑफ है, मुझे उसको ऑन ऑफ करना है तो एक्सेसिबिलिटी में जाके करना होता था, यहाँ पे सिर्फ टिप दिखाती थी, लेकिन आप इस पर टैप करके मैं डायरेक्टली ऑटो ब्राइटनेस को यहीं से ऑन ऑफ कर सकता हूँ। तो एक्सेसिबिलिटी के उसी पेज पे मुझे लेके आ जाता है और यहाँ पे मैं इसको ऑफ इसलिए रखता हूँ कि वीडियो में ये लाइट्स की वजह से जो है देख सकते हैं आप कितना डिम हो गया, फिर आपको मैं ठीक से दिखा नहीं पाऊंगा, अदरवाइज इसको ऑन रखने में ही भलाई होती। स्टैंड बाय मोड में अगर आप हो और कोई मैसेज का नोटिफिकेशन आता है तो उसको देखने के लिए स्क्रीन पर टैप करके आप देख सकते हैं, अदरवाइज वो मैसेज का नोटिफिकेशन हिडन रहेगा ताकि जो और भी कोई लोग है आपके घर में वो उस नोटिफिकेशन को ना देख पाए। अभी Release notes एक बार चेक कर लेते गाइस कि यहाँ पे क्या नोन इश्यूज है और क्या फिक्स कर दिया एप्पल ने। तो यहाँ पे देख रहे होंगे आप कि मैं हमेशा इसको वर्टिकल पकड़ता हूँ, लेकिन आज मैं इसको हॉरिजॉन्टल पकड़ रहा हूँ क्योंकि ये बग है। वो क्या बग है आगे आपको बताता हूँ। फिलहाल देख सकते हैं आप बहुत सारे नोन इश्यूज जो है अभी भी इसके अंदर है and the list just goes on and on. आप देख सकते हैं यहाँ पे एयर प्ले, एयरपॉड, बहुत सारी चीजों से रिलेटेड जो है नोन इश्यूज इसके अंदर है। तो काफी बगी है ये अपडेट अभी भी, मतलब धीरे धीरे इसके बग सॉर्ट आउट करते जाएगा एप्पल। और जैसे अभी आजकल देखते हो iOS 16 के अंदर कि उसमें हार्डली कुछ बग्स रहते हैं, जब उसका बीटा वर्जन आता है उसमें भी, तो यहाँ पे Release notes में हमको उसके देखने मिलता है। तो यहाँ पे वो चीज जो है काफी डिफरेंट है, उसमें हार्डली कुछ होता है और इसमें जो है काफी सारा होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इतने सारे बग्स है और इतने सारे नोन इश्यूज है, उसका फिर वर्क अराउंड वगैरह भी एप्पल ने यहाँ पे मेंशन किया है। तो ये चीज का भी ध्यान रखना होता है आप। और यहाँ पे अगर बात करें हम बग्स की, तो एक तो नोटिफिकेशन बग है, आप देख सकते हैं कैसे झटके से जो है ये आते रहता है और ये हर iOS अपडेट में है, जो आपके स्टेबल वर्जन है उसमें भी है और इसके अंदर भी है। और दूसरा बग जो है वो यहाँ पे ये ऑटो रोटेशन वाला है। तो ये ऑटो रोटेशन देख सकते हैं आप, इट इज स्टक, और यहाँ पे आपको जो है ऑटो रोटेशन का ऑप्शन कभी-कभी गायब हो जाता है, मतलब जो ऑटोमेटिकली होना चाहिए इस तरीके से आप पकड़ रहे हो, वर्टिकल पकड़ रहे हो, हॉरिजॉन्टल पकड़ रहे हो, तो ये देख सकते हैं आप ये हॉरिजॉन्टल हो गया, लैंडस्केप मोड में चला गया। अब मैं इसको वर्टिकल करना चाहूँ तो ये वर्टिकल हो नहीं रहा है, पोर्ट्रेट में आ नहीं रहा है। और अगर आपको लगता होगा कि यार यहाँ पे मैंने कुछ ऑटो लॉकिंग लॉक वगैरह करके रखा है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। यहाँ पे देख सकते हैं मैं लॉक कर देता हूँ इसको वर्टिकल में और अभी इसको ओपन करता हूँ तो अब ये वर्टिकल में ओपन हो गया या फिर पोर्ट्रेट मोड में। अब इसको ऑफ करके देखते हैं ये फिक्स हुआ या नहीं, तो अब ये फिक्स हो गया। तो इस तरीके का ये छोटा सा बग है जो आपको फेस करने मिल सकता है और कभी-कभी ये अनोइंग या इरिटेटिंग भी हो सकता है। अब Storage bug है या नहीं ये चेक कर लेते हैं, क्योंकि पांच जीबी से हमारा स्टोरेज जो है वो घट चुका है इस अपडेट को करने के बाद। तो सेटिंग जनरल अबाउट में जाके पहले देख लेते हैं अभी कितना दिखा रहा है। तो यहाँ पे 704 है, यानी कि थोड़ा सा स्टोरेज हमारा वापस आ गया है। और यहाँ पे iPhone स्टोरेज में चलते इसको कैलकुलेट होने देते हैं। तो अब हमारा स्टोरेज लोड हो चुका है और यहाँ पे देख सकते हैं सिस्टम डेटा जो है ऑन द हायर साइड है, एक्चुअली जितना यूज करेंगे उतना होता है, लेकिन 27.42 जीबी है जो कि मेरे हिसाब से हायर साइड पे है। इस वजह से जो है आपका जो स्टोरेज है वो घटने के चांसेस है जब आप इसको अपडेट करें। फिर भी दो जीबी से स्टोरेज वापस आ गया, अभी भी तीन जीबी कम है, तो आगे देखते हैं क्या होता है। फिलहाल तो ये एक इशू छोटा सा यहाँ पे है और जिनके फोन में स्टोरेज कम हो उनके लिए बड़ा इशू हो सकता है, तो इस बात का भी ध्यान रखना आप लोग। ओवरऑल लेकिन जनरल Performance दोस्तों अच्छा है। ये जो कुछ बग्स वगैरह बताया उसके अलावा सारे एप्लीकेशन, बैंकिंग एप्लीकेशन सारे प्रॉपर्ली चल रहे हैं, तो उसमें कोई इशू आपको देखने नहीं मिलेगा। बस एक गीक बेंच का बेंचमार्क है जो कि हमको चेकआउट करना है और कंपेयर करना है पुराने स्कोर से। तो हिस्ट्री में आ गए हम, सीपीयू स्कोर देखते हैं सबसे पहले। 12 जुलाई को पिछला अपडेट आया था, 19055371 था उस टाइम पे स्कोर, और आज है 1888 और 5480। तो यहाँ पे थोड़ा सा सिंगल कोर का परफॉर्मेंस कम हुआ है, मल्टी कोर का बढ़ा है, लेकिन 19-20 वाला फर्क ज्यादा इसको जो है तवज्जो देने की जरूरत नहीं है, ज्यादा इस पे जो है आपको ध्यान देने की जरूरत नहीं है। बस एक जीपीयू का स्कोर बचा है वो देख लेते हैं। तो पहले था 15,668 और आज का है 15,411, तो यहाँ पे भी थोड़ा सा कम हुआ है लेकिन बहुत ज्यादा कम नहीं हुआ है, तो ये भी जो है ओके है, कोई इतना बड़ा इशू नहीं है इसमें। अब नेटवर्क की बात कर लेते हैं और बैटरी लाइफ के बारे में बात कर लेते हैं, बैटरी हेल्थ के बारे में बात करते हैं। तो नेटवर्क अच्छा है, जितना देर हुआ मुझे इसको इंस्टॉल करके मैंने रात में ही कर लिया था और उसको यूज़ किया, तो यहाँ पे सारी चीज़ें ठीक से काम करी, वाईफाई ब्लूटूथ वगैरह सब चीज़ चल रही है, एयरड्रॉप भी चल रहा है, तो कोई आपको मसला नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे हम बैटरी के अंदर जाके चेक कर लेते हैं कि बैटरी हेल्थ एंड चार्जिंग में कोई फर्क पड़ा है क्या, तो नहीं, मैक्सिमम कैपेसिटी 94 पे है, बेटा 1 में जो ड्रॉप हुई थी तब से अब तक उतनी है। तो यहाँ पे इसका मतलब साफ है कि वो टाइम पे जो ओवर हीटिंग हुई थी, एक्सेसिव बैटरी ड्रेन हुई थी, उसकी वजह से 94 हो गई थी। लेकिन यहाँ पे जो आपका फोन है उसमें बैटरी लाइफ आपको iOS 16 के मुकाबले कम देखने मिलेगी, बीटा वर्जन में आपको उतनी बैटरी लाइफ जो है देखने नहीं मिल रही और फ्रीक्वेंटली चार्ज भी करना पड़ता है। तो इस बात का भी ध्यान रखना कि बैटरी लाइफ आपको आउटस्टैंडिंग नहीं मिलने वाली बीटा वर्जन के अंदर iOS 17 के, लेकिन बैटरी हेल्थ अभी के वर्जन के अंदर जो है ज्यादा ड्रॉप आपकी नहीं होगी, इट इज क्वाइट सेफ। तो यहाँ पे मुद्दे की बात पे आते हैं, क्या आपको iOS 17 beta 4 update install करनी चाहिए आपके फोन पे या नहीं करनी चाहिए? अगर आप बेटा 3 पे हो, बेटा 2 पे हो, बेटा 1 पे हो तो आपको करनी चाहिए। अगर आप iOS 16 पे चल रहे हो और आपको कोई मूड नहीं है iOS 17 को ट्राई आउट करने का, तो करने की कोई जरूरत नहीं है। लेकिन अगर आप iOS 17 के बीटा पे ऑलरेडी हो तो आपको ये अपडेट डाउनलोड इंस्टॉल कर लेना चाहिए। तो यही था दोस्तों iOS 17 beta 4 और उसके सारे नए फीचर्स। उम्मीद करता हूँ आपको आज का वीडियो पसंद आएगा। पसंद वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.